तो हाय फ्रेंड्स, मैं दया पांडे और मैं फिर से वीडियो लेके आया हूँ अपना gramin parivesh से रिलेटेड, जो हमने लेखपाल के सिलेबस में शुरू किया था उसका ये सेकेंड वीडियो है। और इससे पहले हमने जो अपने वीडियो में बात की है वो हम जाने हैं इसका सामान्य परिचय, और ये जाने हैं कि लेखपाल और पटवारी के बीच में क्या अंतर होता है, लेखपाल पटवारी सेम है या नहीं है। फिर लेखपाल के कार्य को हमने जाना और फिर हमने देखा कि लेखपाल के जो पद सोपान हैं वो क्या-क्या होते हैं, लेखपाल किस पद पे आता है, उसके ऊपर कौन-कौन से अधिकारी होते हैं, ये सारी चीज़ें देखी। उसके बाद हमने ये भी देखा था कि राजस्व लेखपाल और चकबंदी लेखपाल के बीच में अंतर क्या है। क्यों? क्योंकि राजस्व लेखपाल का ये जो एग्जाम है वो राजस्व लेखपाल का है, ना कि चकबंदी लेखपाल का। तो ये चीज़ देखना बहुत ज़रूरी था। तो अब हम आज जो बात करेंगे वो हम बात करेंगे राजस्व परिषद के बारे में, और इसके बारे में हम बहुत अच्छे से जानने का प्रयास करेंगे। तो आपको हम सबसे पहले एक चीज़ याद रखिएगा कि राजस्व परिषद है तो राजस्व विभाग होगा। तो राजस्व विभाग क्या होता है? राजस्व विभाग आपसे अगर पूछे कि राजस्व विभाग क्या है, तो जो कल हमने आपको पढ़ाया था, जो हमने पद सोपान पढ़ाया था, जिसमें राजस्व लेखपाल थे, कानूनगो थे, नायब तहसीलदार थे, तहसीलदार थे, उप जिलाधिकारी थे, जिला अधिकारी थे, तो इन सारे लोगों से जब मिल के एक संगठन बनता है, जो एक पूरा ऑर्गेनाइजेशन तैयार होता है, उसी को हम राजस्व विभाग कहते हैं, उसी को हम राजस्व विभाग बोलते हैं। तो आज हम राजस्व परिषद को पढ़ेंगे। इसको पढ़ने से पहले इसका इतिहास जानना बहुत ज़रूरी है कि आखिर राजस्व परिषद आया कहते तो आया कैसे। तो आपको एक चीज़ तो पता ही होगा कि सत्रह सौ सत्तावन का जब प्लासी का युद्ध हुआ, उसके बाद सत्रह सौ चौंसठ जब बक्सर का युद्ध हुआ, तो अंग्रेजों ने अपना वर्चस्व स्थापित कर दिया। कहाँ? भारतीय साम्राज्य के अंदर, भारत के अंदर अपना वर्चस्व स्थापित कर दिया और राजनीतिक अधिकार अपने पास ले लिए, बंगाल की दीवानी ले ली, सारी चीज़ें ले ली। तो बंगाल की दीवानी जब इन्होंने ली, तब उसके बाद सत्रह सौ तिहत्तर में एक एक्ट आया जिसको हम बोलते हैं रेगुलेटिंग एक्ट। रेगुलेटिंग एक्ट आया। तो रेगुलेटिंग एक्ट जब आया, जो कि वारेन हेस्टिंग के टाइम में आया था सत्रह सौ तिहत्तर में, तो वारेन हेस्टिंग के टाइम में आया था रेगुलेटिंग एक्ट। तो जब वहाँ पे दीवानी अधिकार बंगाल के हम लोगों के पास, उन लोगों के पास आ गई, तो उनको ज़रूरत पड़ी किसकी? दीवानी अधिकार में उन्होंने क्या लिया? दीवानी अधिकार में यही होता है कि राजस्व जब उन्होंने क्षेत्र जीत लिए, विजित कर लिए, तो उन्हों उनको क्षेत्र में, क्षेत्र में उनको लगाना था, उनको क्या करना था? लगान वसूल करना था, लगान लेनी थी जनता से, कृषि क्षेत्र से रिलेटेड, जमींदारों से, बड़े-बड़े सारी चीज़ें। तो वहाँ पे उनको एक राजस्व एकत्रित करने के लिए एक परिषद की आवश्यकता पड़ी कि कोई एक ऐसी परिषद हो जो राजस्व के रूप में कार्य करे। लेकिन हाँ, ऐसा नहीं है कि इससे पहले कुछ था ही नहीं, चलता नहीं था, क्योंकि ये हम सत्रह सौ तिहत्तर की बात कर रहे हैं, लेकिन कंपनी ने अपना स्था-, अपनी, अपना वर्चस्व सत्रह सौ सत्तावन में ही कर दिया था। तो हम कैसे जानें ये चीज़ कि इससे पहले क्या था? तो हाँ, इससे पहले दो दीवान के पद चलते थे, जो जो दो नायब दीवान के पद चलते थे, दो होते थे। तो हुआ क्या कि 1773 में वारेन हेस्टिंग ने क्या किया कि इस जो दो नायब दीवान के पद थे, जो लगान वगैरह की वसूली में मदद करता था, इन इस पद को समाप्त कर दिया। ठीक, इस पद को उसने समाप्त कर दिया और उसी टाइम पे उसने स्थापना की किसकी? राजस्व परिषद की। तब राजस्व परिषद कैसे बनी थी? तब वहाँ पे इसमें शुरुआत में क्या हुआ कि इसमें शुरू में गवर्नर था और उसकी परिषद के सदस्यों ने मिलकर ही इसका कार्य करना शुरू किया। लेकिन सत्रह सौ सत्तासी में जब कार्नवालिस आया, सत्रह वैसे सत्रह सौ पचासी में ही कार्नवालिस आ गया था, लेकिन जब सत्रह सौ सत्तासी में कार्नवालिस आया तो इसने क्या किया, एक राजस्व परिषद का पुर से पुनर्गठित किया। और इसमें जब उसने फिर से पुनर्गठित किया तो इसने एक प्रावधान ये इसमें कर दिया गया कि अब जो राजस्व परिषद होगी उसकी अध्यक्षता जो होगा वो गवर्नर की परिषद का कोई एक सदस्य होगा, वो करेगा, और इसके जो सदस्य होंगे वो कंपनी के जो वरिष्ठ सदस्य हैं, ठीक है, उनको यहाँ पे रखा जाएगा। इसने ये चीज़ कर दिया। और कार्नवालिस ने सबसे पहले अपने एक बहुत ही योग्य अधिकारी जिनका नाम था सर जॉन शोर, उनकी नियुक्ति राजस्व परिषद में अध्यक्ष के रूप में कर दी। और उसी के बाद ही उसने बंगाल में स्थायी बंदोबस्त की स्थापना की। स्थायी बंदोबस्त आपको पता ही होगा कि लगान वसूली से संबंधित एक प्रणाली थी जिसमें राजस्व वसूला जाता था, जो कि स्थायी रूप में होता था, जिसकी दर स्थायी होती थी और ये जमींदारों से किया गया था। तो यहाँ से क्या हुआ, राजस्व परिषद की शुरुआत हुई। और जैसे जैसे कंपनी ने अपना वर्चस्व बढ़ाया भारत के अंदर, जैसे जैसे वो आगे बढ़ती गई तैसे वैसे ही वैसे उसे राजस्व से संबंधित बारीकियों की और उसकी जो आर्थिक ज़रूरत थी, आर्थिक जो सहायता थी, उसकी उनको बहुत ही ज़रूरत पड़ी। तो इसलिए उन्होंने उनको ये लगा कि राजस्व परिषद का मजबूत होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अगर लगान सही से नहीं आएगा तो सारी चीज़ें कंपनी की यहाँ पे ख़राब हो सकती है। तो जैसे तो आगे चल के कलकत्ता में स्थित जो राजस्व परिषद था उसका उसकी उसके क्या था, उसका महत्व बढ़ने वाला था और इसीलिए वहाँ पे योग्य अधिकारियों की ज़रूरत पड़ने लगी। और वहाँ पे फिर धीरे धीरे आईएएस रेंज के उस टाइम के जो अधिकारी हुआ करते थे सिविल सर्विसेज से रिलेटेड, उनकी नियुक्ति वहाँ पे की जाने लगी ताकि वो सुयोग्य हों और वहाँ पे राजस्व परिषद का कार्य कर सके। और वर्तमान में भी वही प्रक्रिया यहाँ पे भी चली आ रही है। राजस्व परिषद का जो प्रधान होता है वो एक तरह से आईएएस अधिकारी होता है आई ए एस अधिकारी होता है। तो ये रहा हमारे राजस्व परिषद का इतिहास। राजस्व परिषद के इतिहास तो हमने देख लिया, उसके बाद हमको यहाँ पे देखना ये जरूरी है कि राजस्व परिषद की है क्या। एक लाइन में अगर आपने तो देखा ही है कि राजस्व संबंधी विवादों को निपटाने के लिए जो शीर्ष न्यायालय होती है वही राजस्व परिषद के रूप में कार्य करती है। तो उत्तर प्रदेश में टोटल कितने राजस्व न्यायालय हैं? तो उत्तर प्रदेश में टोटल छब्बीस सौ इक्यावन राजस्व न्यायालय हैं जो वर्तमान में कार्यरत हैं। ये आगे संख्या बढ़ती घटती रहती है, तो आप इसको देख सकते हैं। हमारे हिसाब से तो वर्तमान में इतने ही हैं। तो ये, ये आप जरूर याद रखिएगा। और दूसरा आपको एक पॉइंट मैं बताना चाहूँगा कि 2013 में 2013 में यूपी गवर्नमेंट ने क्या किया कि R C C M S, R C C M S means revenue court computer management system, अर्थात राजस्व न्यायालय कंप्यूटरीकृत प्रबंधन प्रणाली की शुरुआत की गई। इसका उद्देश्य ये था कि यूपी के अंदर जितने भी राजस्व न्यायालय हैं उनका क्या किया जाए, कंप्यूटरीकरण किया जाए, उनका कंप्यूटरीकरण किया जाए। तो 2013 में इसको शुरुआत किया गया और ताकि जितने भी राजस्व न्यायालय उनका कंप्यूटरीकरण किया जा सके। तो ये पॉइंट भी आप याद रखिएगा आर सी सी एम एस के बारे में। उसके बाद आपको पता होगा ये लाया किस लिए गया था, तो जाहिर सी बात है अगर कोई चीज़ कंप्यूटरीकरण की बात की जा रही है तो वहाँ पे पारदर्शिता की बात होगी, ताकि पारदर्शिता आ पाए और लोगों तक सुचारू रूप में, सुगम रूप में वो राजस्व न्यायालय से जुड़े जितने भी उनके विवाद हैं उनको वो उन तक पहुँच पाए, इसलिए इसकी शुरुआत की गई। और एक, एक पॉइंट आप ये याद रखिएगा कि अगर राजस्व परिषद है, राजस्व परिषद है तो इसका मुख्यालय भी होगा। तो इसका मुख्यालय कहाँ पे है, क्या है, ये आपको जानना बहुत जरूरी है। तो राजस्व परिषद का जो राजस्व परिषद का मुख्यालय दो तरह का होगा। पहला एक प्रशासनिक होगा और एक होगा न्यायिक। तो जो प्रशासनिक जो प्रशासनिक मुख्यालय है राजस्व परिषद का वो लखनऊ में है और जो न्यायिक है वो प्रयागराज में। तो ये दो पॉइंट जो हैं, तीन पॉइंट आपको याद रखना। इतिहास आप याद रखें या ना रखें ये इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन ये जो तीन पॉइंट हैं आपको ये ज़रूर याद रखना है और इसकी परिभाषा भी आपको याद रखनी है कि राजस्व परिषद क्या होती है। तो राजस्व परिषद राजस्व संबंधी विवादों को निपटाने के लिए एक तरह से शीर्ष न्यायालय होती है। उत्तर प्रदेश में कुल छब्बीस सौ इक्यावन राजस्व न्यायालय हैं और 2013 में राजस्व न्यायालय को कंप्यूटरीकरण करने के लिए आर सी सी एम एस राजस्व न्यायालय कंप्यूटरीकरण प्रबंधन प्रणाली means revenue court computer revenue court computer management system की शुरुआत की गई थी 2013 में। उसके बाद राजस्व परिषद के मुख्यालय दो होते हैं, एक प्रशासनिक मुख्यालय होता है जो कि लखनऊ में है एक न्यायिक न्यायिक मुख्यालय होता है जो कि प्रयागराज में है। तो ये हमारा राजस्व परिषद से संबंधित वीडियो रहा। ये वीडियो ऑलरेडी पहले से ही बहुत लंबा हो गया, तो इसमें हम सिर्फ इसके बारे में बात करेंगे। अगले वीडियो में हम जानेंगे कि गांव क्या होते हैं, ग्रामीण क्षेत्र क्या होते हैं और ग्राम ग्रामीण क्षेत्र घोषित होने की आवश्यक शर्तें क्या-क्या होती हैं। ये सारी चीज़ों के बारे में हम जानेंगे और कुछ जानेंगे महत्वपूर्ण तथ्य। तो आज ही हम कुछ महत्वपूर्ण तथ्य जान लेते हैं। सबसे पहले आप ये दो कुछ पॉइंट है जो आप याद रखिए। सबसे पहले चकबंदी अधिनियम कब आया था? चकबंदी अधिनियम अगर आपसे अगर आपसे पूछ ले कि चकबंदी अधिनियम कब आया था, चकबंदी एक्ट, तो याद रखिएगा उन्नीस सौ तिरपन में। अगर आपसे ये पूछे चकबंदी एक्ट कब आया था, तो चकबंदी एक्ट आया था उन्नीस सौ तिरपन में। और उन्नीस सौ चौवन, ये यूपी की बात हो रही है, और उन्नीस सौ चौवन में जब उन्नीस सौ तिरपन में चकबंदी एक्ट आया तो उन्नीस सौ चौवन में सबसे पहले इसका प्रयोग किया गया कहाँ? कैराना, कैराना तहसील से। जो कैराना तहसील सी जो कि कहाँ पड़ती है? मुजफ्फरनगर में। जो मुजफ्फरनगर में पड़ती है वहाँ से इसका पहला प्रयोग किया गया कब? उन्नीस सौ चौवन में। और फिर उन्नीस सौ चौवन में ही इसका सेकेंड प्रयोग किया गया, जो उन्नीस सौ चौवन में ही इसका सेकेंड प्रयोग किया गया कहाँ, किस तहसील में? वो थी आपकी मुसाफिर खाना, मुसाफिर खाना जो सुल्तानपुर में पड़ती है, वहाँ पे इसका प्रयोग किया गया। और उसके बाद उन्नीस सौ अट्ठावन में संपूर्ण उत्तर प्रदेश में चकबंदी लागू कर दी गई थी। तो ये आपके लिए आज वर्तमान में इतना ही मैं बता पाऊंगा। उसके बाद हम मिलेंगे अपने अगले वीडियो में। तब तक के लिए अपने दोस्त को कहिए बाय, और वीडियो को शेयर कर दीजिए, लाइक कर दीजिए, और DHYEYA STUDENT चैनल से इसी तरह जुड़े रहिए और चैनल को सब्सक्राइब करते रहिए। Thank you.